अस्सलाम वालेकुम। आज जो टॉपिक हमने डिस्कस करना यह है ion selective electrode. सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात होती है वर्डिंग पे गौर करना। आपको वर्ड मैक्सिमम चीज़ें प्रोवाइड कर देता है। यहाँ पर चेक करो आयन, आयन की थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। सिलेक्टिव वर्ड मैंने यूज़ किया है, उसका मतलब पता नहीं इलेक्ट्रोड क्या होता है। आयन होता है जी जब कोई भी एटम इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर दे, क्या कर दे, इलेक्ट्रॉन लूज़ कर दे या फिर गेन कर ले, गेन इलेक्ट्रॉन, उसके नतीजे में हमारे पास आयन बन रहा था। अगर तो लूज़ करता है तो हमारे पास बनेगा कैटाइन। क्या बनेगा? कैटाइन। अगर गेन बनता है करता है कोई भी एटम इलेक्ट्रॉन्स को लेता है तो बनेगा एनाइन। सही है। अब इसके बाद सिलेक्टिव, सिलेक्टिव मीन होता है उसको चूज़ कर लेना, चूज़ करना। सही। इलेक्ट्रोड्स, इलेक्ट्रोड्स कोई भी ऐसी चीज़ जिसके ऊपर ऑक्सीडेशन हो सके या रिडक्शन हो सके। ion selective electrode एक ऐसा इलेक्ट्रोड जो सिर्फ एक ही आयन की सिलेक्शन करके उसकी क्वांटिटी को बता दे। बात को समझिएगा, एक ऐसा इलेक्ट्रोड जो एक आयन को सिलेक्ट करके सिर्फ उसकी क्वांटिटी को बताए, उसको ion selective electrode कहते हैं। क्या कहते हैं? Ion selective electrode. The electrode, the electrode which is used, which is used to determine, इसको हम इस्तेमाल करते हैं मालूम करने के लिए, to determine the quantity of, the quantity of specific ion, specific ion. इसको हम नाम दे रहे होते is called, is called ion specific electrode, ion specific electrode. इसको क्या नाम देंगे? आयन स्पेसिफिक इलेक्ट्रोड का नाम दे रहे होते हैं। मैं आपको सिंपल से एग्जांपल देता हूँ, इसकी आपकी नॉर्मल ज़िंदगी में ये यूज़ भी किया जाता है। इसकी अगर एग्जांपल देखी जाए बच्चे तो वो है पीएच मीटर। बेस्ट एग्जांपल है, आप बेसिक क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं। pH meter use to determine the molar concentration of hydrogen ion. pH meter हमारे पास क्या है, इसकी सबसे बेस्ट एग्जांपल है पीएच मीटर। अब पीएच मीटर में हम सिर्फ सिर्फ एक आयन की कंसंट्रेशन को मालूम कर रहे होते हैं, ये बात याद रखिएगा। क्या कर रहे होते हैं? सिर्फ और सिर्फ एक आयन की कंसंट्रेशन को मालूम करेंगे। वो जिस आयन की कंसंट्रेशन को हम मालूम कर रहे होते हैं वो होता है हाइड्रोजन आयन, एच plus ion. बस ये बात आपने याद रखनी है। अब देखो आपके पास जो भी सोल्यूशन होगा उसमें और भी आयंस हो सकते हैं, लेकिन पीएच मीटर क्या करता है, सिर्फ सिर्फ हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन को मालूम कर रहा होता है। That's why it is known as a ion selective electrode. सिर्फ एक आयन की कंसंट्रेशन को मालूम करे, क्या करे, सिर्फ एक आयन की कंसंट्रेशन को मालूम करे। That's why it is known as a ion selective electrode. चलो ये बात होगी ion selective electrode से मुराद क्या है। अब इसकी थोड़ी बहुत ना कंस्ट्रक्शन पता होनी चाहिए। Ion selective electrode में हमेशा याद रखिएगा दो इलेक्ट्रोड इस्तेमाल किए जाते हैं। क्या होते हैं हमारे पास, मैं कहता हूँ ये मेरे पास सोल्यूशन है एक, ये सिर्फ स्कीमेटिक डायग्राम है समझने के लिए। ये इस तरह का हमारे पास एक सोल्यूशन है। अब इसके अंदर ये एक इलेक्ट्रोड है मेरे पास और एक इलेक्ट्रोड ये वाला है, और खुसूसन जो रेफरेंस इलेक्ट्रोड, दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एक होता है हम रेफरेंस इलेक्ट्रोड कह रहे होते हैं और एक को हम नाम दे रहे होते हैं। ये हमारे पास क्या है, रेफरेंस इलेक्ट्रोड, रेफरेंस इलेक्ट्रोड। अब रेफरेंस इलेक्ट्रोड क्या होता है, ऐसा इलेक्ट्रोड जिसको रेफरेंस के तौर पे इस्तेमाल किया। देखो आपने वेट करना है किसी भी चीज़ का, आप कहते हैं पाँच किलोग्राम वज़न दे दें, पाँच किलोग्राम को वेट करने के लिए आपके पाँच बोर्ड एक साइड पर रखते हो। अब जो पाँच बोर्ड एक साइड पर रख रहे हो वो रेफरेंस है असल में, यानी कि रेफरेंस वो चीज़ होती है जो हम एग्जैक्ट पता हो। देखो आप किलो किलोग्राम के बोर्ड रखे होंगे, आपको एग्जैक्ट पता है ये एक किलोग्राम का, ये पाँच किलोग्राम का बोर्ड है, सही है। रेफरेंस वो चीज़ होती है जिसका आपको हर एक चीज़ इन्फॉर्मेशन पहले से पता होती है, मतलब इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना है ये चीज़ आपको पहले से पता होगी। और रेफरेंस इलेक्ट्रोड में अमूमन जो हम यूज़ कर रहे होते हैं वो A G silver silver chloride electrode इस्तेमाल करते हैं, ये बात याद रखिएगा। क्या कहते हैं, सिल्वर सिल्वर क्लोराइड इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इसमें क्या कहते हैं, सिल्वर ए जी सी एल का सोल्यूशन लेते हैं। सोल्यूशन लेने के बाद यहाँ पे ए जी सी एल कोटेड करके और यहाँ पे इसको बाहर की तरफ निकाल देते हैं, और ये सिल्वर की वायर है, ए जी की वायर है, और यहाँ पे हम सोल्यूशन लेते हैं ए जी सी एल और या फिर के सी एल का भी ले लेते हैं बाद दफ़ा, सही है। जो मेन चीज़ है, आप यहाँ पे silver silver chloride electrode use कर रहे हैं, रेफरेंस इलेक्ट्रोड। अगर इसके बारे में silver silver chloride reference electrode के बारे में आपने वीडियो सुननी है तो इलेक्ट्रो chemistry के एक प्लेलिस्ट बनी होगी, उसमें जाकर सुन सकते हैं, सारी की सारी कंस्ट्रक्शन दी हुई है। लेकिन आपने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बात याद रखनी है कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रोड हम यूज़ करेंगे रेफरेंस इलेक्ट्रोड, वो सिल्वर सिल्वर क्लोराइड होगा। वो क्या होगा, silver silver chloride electrode as a reference electrode हम यूज़ कर रहे होते हैं। अगर यहाँ पे सेकंड इलेक्ट्रोड की बात की जाए तो बच्चे यहाँ पे जो सेकंड इलेक्ट्रोड यूज़ कर रहे होते हैं तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड।
स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड, ये भी याद रखिएगा। अब स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड का ना पोटेंशियल डिफरेंस वेरी कर सकता है, जो पोटेंशियल डिफरेंस है इसका वेरी करता है, और हम असल में पोटेंशियल डिफरेंस जो है ये वेरी करेगा भाई, ये बात आपने याद रखनी है। क्या करेगा, इसका पोटेंशियल डिफरेंस वेरी कर रहा होता है, ये बात काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आपने करना क्या होता है, इसमें भी सोल्यूशन वगैरह होता है कि वो अकॉर्डिंग टू जिस टाइप का आपके पास इलेक्ट्रोड है, किस आयन स्पेसिफिक के लिए, एच प्लस के लिए बनाना है या किसी और के लिए बनाना है, वो आप उसी के हिसाब से यहाँ पे सोल्यूशन लोगे। इसको यहाँ पे आपने इलेक्ट्रोड लगाया, इलेक्ट्रोड लगाने के बाद इसको कनेक्ट कर दिया बाहर वोल्टेज से, यहाँ पे गैल्वेनोमीटर लगा दिया, और यहाँ से आप मेजरमेंट कर रहे होते हो कितना पोटेंशियल डिफरेंस आया। और यहाँ पे हमारे पास इसके साइडों पे सैंपल सोल्यूशन होगा, इसके साइडों में क्या होगा, ये वाला सैंपल होगा, जिस सोल्यूशन में से आयन की कंसंट्रेशन को मालूम करना करना चाहते हैं। मतलब अगर आप कोई भी ion selective electrode ले लो, उसमें दो इलेक्ट्रोड्स होंगे, एक रेफरेंस और दूसरा उसके बाद स्टैंडर्ड कह सकते हैं। वो इलेक्ट्रोड्स हम दो हमेशा यूज़ करेंगे, जो मर्जी टाइप का इलेक्ट्रोड हो, सही है। और रेफरेंस इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल डिफरेंस फिक्स होता है, जबकि इसका वेरी करता है। और जब इसका वेरी करता है तो यहाँ पे करंट गुजरेगा, करंट गुजरने के बाद हम यहाँ से मेजरमेंट कर लेते हैं कितनी मिकदार में करंट गुजरा है, और उसके बाद नर्नस्ट इक्वेशन को यूज़ करते हैं। नर्नस्ट इक्वेशन को यूज़ करके ईजिली हम इस एनालाइट आयन की या एच प्लस आयन, जो भी हमारे पास आयन है जिसकी कंसंट्रेशन को मालूम करना चाहते हैं, उसकी कंसंट्रेशन को मालूम कर लेते हैं। अगर ion selective electrode की बेसिक टाइप देखी जाए ना, यानी कि फिनोमिना के लिहाज से ion selective electrodes की बेसिक टाइप्स देखी जाए, बेसिक टाइप्स तो ये दो तरह के होते हैं हमारे पास, और ये बेस है on the basis of phenomena, यानी कि आपके ये इस इलेक्ट्रोड के दरमियान में क्या हो रहा होता है। यहाँ पे हमारे पास लगी होती है एक पोरस मेम्ब्रेन, क्या होता है, पोरस मेम्ब्रेन, ये भी याद रखिएगा। इस पोरस मेम्ब्रेन के ज़रिए से वो जो स्पेसिफिक आयन है वो इसके अंदर की तरफ मूव करता है या बाहर की तरफ आता है। अब जितनी कंसंट्रेशन अंदर की तरफ मूव की है बाहर की तरफ मूव की है, वो हम यहाँ से मालूम कर रहे होते हैं गैल्वेनोमीटर से। तो ये कितनी कंसंट्रेशन में वो आयन अंदर गया या बाहर आया, वो डिपेंड करता है आपके इस सोल्यूशन या इस सोल्यूशन की कंसंट्रेशन पे। क्योंकि आपने एक चीज़ पढ़ी हुई है डिफ्यूजन, यहाँ पे असल में प्रोसेस हो रहा था डिफ्यूजन का। डिफ्यूजन होती है कि अगर आपके यहाँ पे आयन ज़्यादा हैं और अंदर कम है तो बाहर से अंदर की तरफ आयन मूव करेंगे। जब अंदर की तरफ आयन मूव करेंगे तो यहाँ पे आयनिक स्ट्रेंथ यानी कि आयंस की तादाद हो जाएगी ज़्यादा, जिसकी वजह से यहाँ पे कुछ ना कुछ करंट लाजमन पैदा होगा। क्या होगा, यहाँ पे कुछ ना कुछ करंट पैदा होगा। उस करंट को हम मेजर कर रहे होते हैं, उस करंट से हम अंदाज़ा लगा लेते हैं कि आया इसके अंदर कितनी आयंस की कंसंट्रेशन है, सही है। अब यहाँ पे ये जो मेम्ब्रेन है, यहाँ पे क्या काम हो रहा है, क्या काम हो रहा है, इसके लिहाज से हमने इसको दो टाइप्स में डिवाइड कर रखा है। तो इसमें पहली जो टाइप है वो होता है आयन एक्सचेंज, आयन exchange electrode और सेकंड जो टाइप है वो है electro ion transfer electrode, ion transfer electrode. ये दो किस्में हैं हमारे पास, ion exchange electrode and ion transfer electrode. अब देखो वर्ड पे गौर करो फिर दोबारा, एक्सचेंज का मतलब होता है कि एक चीज़ जाकर दूसरी जगह, यानी एक चीज़ जाती है, एक चीज़ को निकाल देती है, उसकी जगह पे जाकर खुद लग जाती है, इसको कहते हैं आयन एक्सचेंज। और आयन ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र होता है जी एक को निकाल दो वहाँ से। देखो एक्सचेंज ये काम होगा हमारे पास। सपोज करता हूँ मैं इसको यहाँ से थोड़ा सा जूम करके यहाँ पे लेता हूँ। हमने बेसिकली यहाँ पे अभी डिस्कस करना है आयन एक्सचेंज को ही, आयन ट्रांसफ़र को हम नेक्स्ट किसी लेक्चर में डिस्कस कर लें, क्योंकि नेक्स्ट मैं इसी को लेके चलूँगा। तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ। अब ये वाली जो नीचे मेम्ब्रेन है ना, इसको मैं यहाँ पे थोड़ा सा ना कुछ इस तरीके से कर लेता हूँ। अमूमन यहाँ पे जो मेम्ब्रेन हम बना रहे होते हैं ना, वो कुछ इस तरह की होती है कि इसमें कुछ ना कुछ के आर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, के आर के आर. यहाँ पे देखो जी दो चीज़ें हैं, के और साथ में आर. आर है अल्काइल ग्रुप, आर क्या हमारे पास अल्काइल ग्रुप, भाई ये बात आपने याद रखनी है। अभी जो अल्काइल ग्रुप होता है ना, ये काफ़ी ज़्यादा इसमें कार्बन हो सकते हैं, आठ दस बारह जितने भी कार्बन होंगे, इट्स डोंट मैटर, सही है। ये अल्काइल ग्रुप, इसमें क्या कहते हैं, number of carbon atom is high, number of carbon atom is high, ये वाली चीज़ हम यूज़ कर रहे होते हैं। और ये पोटाशियम है, यहाँ पे साथ में क्या है हमारे पास, पोटाशियम है। अब होता यह है कि बाहर अगर मैं सपोज करता हूँ ये सोल्यूशन के अंदर लिथियम आयन है, क्या है, लिथियम आयन। अब लिथियम आयन क्या करते हैं, इस पोटाशियम को यहाँ से निकालते हैं, निकालने के बाद खुद इसकी जगह पे चले जाते हैं और यहाँ से पोटाशियम को बाहर निकालते हैं। ये है एक्सचेंज। ये क्या हमारे पास एक्सचेंज कि आपका लिथियम वहाँ पे गया है, वहाँ से पोटाशियम को निकाल दिया है, एक चीज़ उसकी जगह पे जा रही है और वहाँ से दूसरी चीज़ निकल रही है। That's why it is known as a exchange process. इसे हम इसको क्या नाम दे रहे होते हैं, एक्सचेंज का नाम दे रहे होते हैं कि यहाँ पे आपका आयंस एक्सचेंज हो रहे हैं। क्या हो रहे हैं, आयंस एक्सचेंज हो रहे हैं। That's why it is known as ion exchange electrode या ion exchange selective electrode भी कह सकते हैं। सही है, हमारे पास एक किस्म है। नेक्स्ट इंशाअल्लाह हम लेक्चर के अंदर जो डिस्कस करनी है वो इसी की एक टाइप है, वो है मेम्ब्रेन सेलेक्टिव इलेक्ट्रोड, उसको डिस्कस करेंगे। अभी ये सिर्फ बेसिक सा इंट्रोडक्शन याद रखिए, ion selective electrode होते क्या हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हमेशा दो इलेक्ट्रोड यूज होंगे, एक रेफरेंस एक स्टैंडर्ड। रेफरेंस का हमेशा जो फिक्स होता है पोटेंशियल डिफरेंस, जबकि दूसरे का जिससे ऑपोजिट होगा उसका पोटेंशियल डिफरेंस वेरी करता है अकॉर्डिंग टू द सोल्यूशन. जो आपके पास सोल्यूशन है एनालाइट, उसके अंदर आयंस कितने हैं, सही है। और याद रखिएगा हर एक इलेक्ट्रोड स्पेसिफिक होता है, जिस तरह पीएच मीटर वो सिर्फ हाइड्रोजन आयन को ही डिटेक्ट करेगा और किसी को डिटेक्ट नहीं कर रहा होता।
एक छोटी सी मिस्टेक रिमूव कर लीजिएगा, वो ये है कि स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड को इंडिकेटर इलेक्ट्रोड कहते हैं, सॉरी इसको क्या कहते हैं, इंडिकेटर इलेक्ट्रोड। भाई छोटी सी एक थोड़ी सी गलती हो गई थी, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड को इंडिकेटर कहते हैं, इसकी जगह आपने इंडिकेटर लिखना है, यानी जो इंडिकेट करता है, सही है। एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड है, एक इंडिकेटर इलेक्ट्रोड है। भाई ये बात आपने याद रखनी है। यही बात हमारे पास आज का लेक्चर। अल्लाह हाफिज़।